हूलो अच्छो आप लोग कैसे उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छों को बहुत मलाग पढ़ाई करोंगे आज मैं आपको सिखाता हूँ, एक रेक्शन को बैलेंस करने के रेक्शन को कैसे बैलाईस किया जाता है चली स्टार्ट करते हूँ तो यह तो रहाएं कि Capital Equation द रहाएं कि H2O2 टू करक्टू बनता है, H2O2 प्लस फोटू स्कटू करता है, इसको क्या करें हैं सब सब में डिवाट कीजिए, टू पार्ट में LHS में डिवाट कीजिए, डिवाट करने बाद क्या होगा, इस पार्ट में जितने भी मारे compound के elements हैं, आप देख सकते हैं कि hydrogen यहाँ पर 2 है, 2, oxygen 2, इस side में वही काम करेंगे, hydrogen 2, oxygen 1 plus 2, total कितना हो कमारे 3 होगे, आप चेक कर लिजे कि दोनों side के elements के number है, कोई अंतर है या नहीं है, जिरेकह, यहाँ पर 2 ते रखका है,unning 2 तर रखका है, इदर oxygen 2 ते रखका है, बट यहाँ पर देरका, 3 देरका, यह एक major difference है, जिर्फेंट रहका है, अब यहाँ पर क्या होगा इसको को यहाँ पर 3 करता है, यह और कोई number चेय होता है, चक करते हैं यहाँ पर यहाँ पर 2 का multiply करके देखते हैं तो 2 का multiply करें तो क्या होगा 2 का multiply करें तो कितना है कमारा 4 हो जाएगा यहाँ पर क्या होगा 2 का multiply oxygen में 2 plus में 2 square 2 कितना होगा 4 होगा बड़ यहाँ पर कितना है कमारा 2 रेकर्ष क्या करेंगे 2 यहां कर देजिए 2 का multiply हुआ कितना होगा 4 हो गया देखिए 2 का multiply हुआ oxygen में कितना होगा 4 हो गया इतना करने बाद क्या करें दोनों साइट के जो भी elements है देखेंगे चेक करेंगे कोई difference अभी भी आ रहा है या नहीं आ रहा है hydrogen 4 hydrogen 4 oxygen 4 oxygen 4 यह reaction क्या हो गई बहुत आसान तरीके से balance हो गई तो आप क्या काम करेंगे बहुत आसान तरीके से चैनल को आप subscribe किजिए वीडियो को like किजिए वीडियो दोस्तों को share किजिए मिलता है आप next video में thanks for watching